इसके पास जाद आज दे दे जिसकी जितने श्रदा उतने इसाथ से दे लेकिन पैसा सब को देना जो भी कमाता है इसके पाकिस्तान को बावजूत कोशिश्च के बहुत जबाद वैक्सिन नहीं देंगे लेकिन पाकिस्तान ने अभी तर अपने तौर पर कोई और बुक नहीं दिया है इसके बड़ी बजा दिया है कि दुनिया भार में जो वैक्सिन की कॉड़क्शन है उसका साथ फीसर्थ हिंदोस्तान के अंदर है तो जब आप इस तरह के रवाबित को मुनकता करते हैं तो उसके इंप्रिशन के तरफ आते हैं तो मेरे ख्यार में पाकिस्तान को सुछूनों के समझोता तो नहीं करना जाएगे लेकिन इन इकनोमिक रियालिटीज को मदे नदर रखकर इंडियन रूपी एक्टर कब तक वैक्सीन रूल आउट करना शुरू कर देगा क्योंकि कल से सोचल मीडिया पर कुछ बाते हैं वो घर्दिश कर रही है कि इंडियन रूपीस टूफिटी में आस्टरजानिका वहां पर लगाई जारी है एक शक्स को पाकिस्तान में जो कीम करना शुरू हो जाए वैक्सीन अदेखिए प्राइवेट सेक्टर को गर्मेंट इतना फिसलिटेट कर सकती थी इन टर्म्स कि जो फॉमैलिटीज होती है ड्रैप की या जो इंपोर्ट के लिए जिती भी चीजे होती है उनको गमेंट ने बहुत जादा उनको फिसलिटेट क में इस वकार डिलिफरी वैक्सीन की जो जो है वूब recommended है और उसलिए वो कंफी तु कंफी जो ने थोडिय जो हो रही है जो बड़ी heures मैं जारे प्राइविट सेक्टर ने हो थोड़ी महानी है त्टी घूडी उनके ओपर डिपेंड करता है कि वो कब उनको अवेलेबल कर देंगी और जहां तक प्राइसिंग का है प्राइसिंग के लिए एक मेकनिसम हम कोशिश कर रहे हैं कि बाइर से प्राइस वगएर इनकी मगवार रहे हैं ताकि उसकी रॉषिन की पॉलिसी बनाईजे और पी कैप जाए इसके उपर कि लिए से जादा जो है वो वैक्सीन की प्राइस नहीं हो बल्कुल चीक है डॉक्तर नौशी नामित साहिबा आज से जो वैक्सी लगनी शिरू हो जाएगी और अगर अभी तक 60 साल से जाहिद उमर के जो बज़र्ग हैं उन्होंने अभी खुद को रिज हैं जाहर है इसके बारे में मुस्द्दिका हम इस तरह से नहीं कह सकते लेकिन इसका मतलब यह है कि हमें भी बहुत जल्दी अपनी इस एडवांस्मेंट पर जाना होगा कि हम भी इस तरह से वैक्सीन खुद बना सके ताकि अपने लोगों को अफोर्डिबल प्राइस पर द की शरा अमरीका और यॉर्प के मुकाबले में नहायत कम रही है शाहिद यही वज़ा थी कि जहां हुकूमत ने अपने अग्दामाद में नर्मी बरती वहां अवाम ने भी सोपीस का ख्याल नहीं रखा जिसकी वज़ा से अब इसको कतन खारिज अमकान हम नहीं करार दे सकत कि हम वाइरस को पलेटने का एक और मौका दे रहे हैं दो मार्च को इस वबाद से 75 अफराद हलाक हुए जो 24 दिसंबर के बाद से एक दिन में अमवाद की सबसे बड़ी तादाद है मुल्क में इस वक्त केसिस मुस्बत आने का तनासुब जो है ये 4.2 फीसद है पिछले 24 गंटों के आदाद शुमार को अगर हम देखें तो कोरोना वाइरस से मुतासरा मजीद 54 अफराद जामभाग हो गए हैं और 1359 नए मरीज भी रिपोर्ट हुए हैं जबके मजमुई तोर पर अमवाद जो हैं ये 13281 हो चुकी हैं ते बीमाहरीन के मताबक 70 फीसद आबादी वाक्सिनेट हो जाने की सूरत में ही इस मुहलिक बेमारी के खिलाव जो है वो लड़ा जा सकता है नबुर्दाजमा हुआ जा सकता है एंसी ओसी के सरबरह असद उमर के मताबक 60 साल और इसे जायद उमर के अफराद की कुरोना से बचाओ की वाक्सिनेशन कल से शुरू होग कुरोना वाक्सिनेशन मोही में तरजमान हकुमत पंजाब के मताबक अब तक 62,000 से जायद फ्रंट लाइन हेल्थ वरकर्स को वाक्सिन लगाई जा चुकी है खत्रे की बात ये है कि माहीरीन के मताबक कुरोना वाक्सिनेशन मोहीम का जो रिस्पॉंस है ये नहायत ही सुस्त रहा है गुजश्टा महीने पेम्जास्पिताल के इंतजामिया भी वाक्सिन ना लगवाने वाले अपने मुलाजमीन को इंतबा जारी कर चुकी है जबके गैलिप के सर्वे के मताबक 40 पाकिस्तानी कोविड-19 के खिलाव वाक्सिन लगवाने के हक में नहीं है सर्वे में श गाही शाइद देने में नाकाम रही है कि लोग इसकी अफादियत को समझने से कासिर यह और नहीं लगवाना चाहती है अवाम की बहुत बड़ी तादाद वैक्सिनिशन को वैक्सिनेशन के हौ लोग साथिस्वाइड क्यों कर मैंने भी किसी से पूछा कि जो बुज़र्ग लोग हैं उनके लिए रेजिस्ट्रेशन करवानी शुरू कर देनी चाहिए तो दो तीन जगा से बड़ा नेगेटिव रिस्पॉंस मिला कि बिल्कुल नहीं करवानी चाहिए तो इस बारे में जरा बताइएगा कि आप लोग ह और देहनों में वाक्सिनेशन के हवाले से देखे मकसल यह है कि जिस चीज़ के बारे में कुछ पता ना हो जिसकी चीज़ के बारे में अतना ज्यादा खथा नहीं कहानिया बंती हैं एहम चीज़ है क्या सारी वैक्सीन जो है एक बाकाइदा हीओन ट्रायल्स के थो घुजर हम इसवकर अपने हेल्ब केर्वरकर्स को लगा रहे हैं और अब हम इंशाला बज़ूर्गों के लिए शुरू कर रहे हैं यह उपकर रगार्म के अंदर के लोग हैं उनको साइनो फार्मा ही लगी हैं और आपके सामने हैं, वहाँ मैसिव वैक्सिनेशन हुई है, और कोई ऐसा एडवर्स साइड अफेक्स चो हैं, उस तरह सामने बिल्कुल नहीं आए, माइल साइड अफेक्स हलका सा बुखार हो जाना, कोई थोड़ी सी गले में खराश हो गारा होना, वो तो देखे ना, जब आप कोई वैक्सिन रेते हैं, थोड़ा पहुता साइड अफेक्ट होता है, हम भी जब अपने बच्चों को वैक्सिन दिलवाते हैं, तो फिर वो कहते हैं जी आप एक दो दिन ने को थोड़ा सा कोई हलका सा हरारत होगी, आप मेरवानी करके पैने ड़ूँ तो गाईज ये वीडियो होता है, यहां पर खत्माप यहां से वीडियो चुड़कर चाह सकते हैं, तो पाकिस्तानी मीडिया इस समय डिसकस कर रहा है, कुरोना वैक्सिन के बारे में, और आपको बता दें, पाकिस्तान को भारत की तरफ से साड़े चार करोर कुरोना वैक्सिन के डोजिस बहुत जल्दी मिलेंगे, एक साथ नहीं मिलेंगे, आपको बता देना चाहता हूँ, यह पाकिस्तान ने भारत से रिक्वेस्ट नहीं की, ना भारत ने पाकिस्तान को देने की बात की, यह एक्चुली में एक संगठन है पाकिस्तान को मुप्त में जो वैक्सिन मिलेंगी, वो पाकिस्तान अपनी आवाब को देगा, पाकिस्तान की जो सरकार इसका कोई इंटेंशन नहीं है कि पाकिस्तान खरीद के वैक्सिन लगाए अपने लोगों को, वो चाहता है लोग मरें, जो कुछ हो उनका, उससे कुछ आपने देखा पाकिस्तान में जो अभी PSL हुआ था पाकिस्तान सुपर लिंग वो भी कोरोना पॉजिटिव केसिस के कारण कैंसिल हो गया और पाकिस्तानियों को कोई भी सर्म नहीं आती पाकिस्तानी चाहे तो वैक्सीन के लिए भारत से बात कर सकते थे आपको बता दें कि पाकिस्तान के अमरान खान का ऐसा एटिटीट है कि वो इतना एटिटीट वाला बंदा है कि वो साइद भिकारी मतलब वो वैक्सीन की बात ना करें वो पैसे की बात जरूर कर लेगा तो आप समझ सकते हैं दोस्तों तो आपने देखा पाकिस्तानी मीडिया ने डिसकस किया भारत की जो वैक्सीन दुनिया में सबसे सस्ती है रही सो रूपे की है और भारत की जो वैक्सीन है सबसे जादा अभी तक मतलब देशों द्वारा ली गई है मतलब लगभग लगभग 80-90 देश पहुच चुकी है यह वैक्सीन और सायद अभी और देश बहुत कतार पर है जो West Indies के आईलाइड इस देज है उनको पूरो पूरा मतलब पूरा भारत नहीं वैक्सीन से दे कर उनका कोरोना वाला मतलब सिस्टमी गेम खतम कर दिया मतलब भारत के आप समझ सकते हो क्या जवरजस्त काम कर रहा है भारत इस समय सारी दुनिया में और भारत इसी वज़य से भारत का जो नाम हो रहा है बहुत जबर जस्त हो रहा है भारत की वैक्सीन मतलब दुनिया में सबसे ज़्यादा बिकने वाली वैक्सीन में से एक बन चुकी है क्योंकि आपको बता दे कि जो दूसरी वैक्सीन है वो बहुत गरीब देस एफॉर्ट नहीं कर सकते हैं उनका जो ट्रांस्पोर्टेशन चार्जेसे जैसे फाइजर, फाइजर को माइनस 70 डिग्रीज में रखना पड़ेगा, जो की बहुत ही मुस्किल है, एवन इंडिया में आप बड़े बड़े सहरों में ही ये वैक्सीन लग सकते हैं, तो दोस्तों ये वीडियो होता है, खत मकर आप